जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, आज के वीडियो का जो दो पार्ट है दोनों ही इंडिजीनियस हथियारों के डेवलपमेंट को लेके है, जिनमें से सबसे पहले हिस्से में मैं आपको AMCA एयरक्राफ्टों के लिए बनाए जाने वाले इंजन को लेके एक बहुत बड़ा खबर के बारे में बताऊंगा और कैसे ये इंजनों के डेवलपमेंट अब इंडिया के लिए सक्सेस का नया सीढ़ी बनेगा और किस तरीके से कब तक इस्तेमाल करने के लिए तैयार कर लिया जाएगा उसके बारे में बताऊंगा। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में इंडिया के आने वाले समय के कुछ और मिसाइलों के परीक्षण के बारे में बताऊंगा, जिनमें कुछ ऐसे मिसाइल भी है जो इंडिया के डिटरेंस कैपेबिलिटी को खाली बढ़ाएगा नहीं बल्कि इंडिया के एक्सपोर्ट को भी बढ़ाने में मदद करेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि AMCA एयरक्राफ्टों को बनाने के लिए इंडिया द्वारा बहुत सारे देशों के कंपनियों के साथ कई सारे आधुनिक इक्विपमेंटों के ऊपर समझौते किए गए हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण समझौता है एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन को लेके। इंडिया द्वारा जहां पे एयरक्राफ्टों के इनिशियल डिजाइन और प्रोटोटाइप के लिए अमेरिका से जी ई फोर वन फोर इंजनों का खरीदारी किया जा रहा है और कुछ एयरक्राफ्टों को इन इंजनों के साथ ही फ्लाई करने के लिए तैयार किया जा रहा है, तो वहीं पे इंडिया अपना खुद का इंजन डेवलपमेंट के ऊपर भी काफी ज्यादा जोर दे रहा है। और दोस्तों, इसे ही सफल करने के लिए इंडिया द्वारा दो अलग अलग कंपनियों के साथ इंजन डेवलपमेंट के लिए समझौते किए जा चुका है, जिनमें ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और फ्रांस के सैफ्रॉन कंपनी है। दोस्तों, इन दोनों कंपनियों के साथ ही भारत का मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर हस्ताक्षर हो चुका है, जबकि सबसे पहले ब्रिटेन के रोल्स रॉयस के साथ ही यह समझौता हुआ था। इसी साल डिफेंस एक्सपो 2020 के दरमियान लखनऊ में यह समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था, जहां पे दोनों देशों के कंपनियों के बीच में इस एग्रीमेंट में आया गया था कि दोनों देश मिलकर इंडिया के 5.5 जनरेशन के AMCA के लिए एक आधुनिक इंजन का डिजाइन और डेवलपमेंट करेगा। जबकि उसके बाद फ्रांस के सैफ्रॉन कंपनी की तरफ से भी भारत को पहले किया गया अपने पुराने समझौते को अपग्रेड करने का बात कहा गया, जिसके तहत राफेल के ऑफसेट क्लॉज के तहत इंडिया को फ्रांस द्वारा जेट इंजन को आधुनिक करने के लिए मदद किया जाएगा। फिलहाल फ्रांस के साथ इस समझौते को आगे बढ़ाने के लिए भारत में एक जेट इंजन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट निर्माण करने का भी बात कहा जा रहा है। पर दोस्तों, जहां पे एक तरफ फ्रांस बढ़ चढ़ के भारत को मदद करने के लिए आगे आ रहा है, तो वहीं पे ब्रिटेन भी अपने डिफेंस डील को खोना नहीं चाहता है। और अब सुनने को आ रहा है कि ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के भारत के दौरे के दरमियान भारत और ब्रिटेन के बीच में कुछ महत्वपूर्ण डिफेंस डील के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है। वैसे अगर देखें तो यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलने के बाद ब्रिटेन द्वारा अपने ट्रेड और डिफेंस रिलेशनशिप को अन्य देशों के साथ मजबूत करने को काफी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है, जिनमें भारत को ब्रिटेन के एक भविष्य के बड़े पार्टनर के रूप में भी देखा जा रहा है। भारत के बढ़ते हुए मार्केट और बढ़ते हुए जरूरत को देखते हुए ब्रिटेन द्वारा भारत को कई सारे प्रोजेक्टों में भी इन्वॉल्व करने का प्रयास किया जा रहा है, जिनमें ब्रिटेन के एयरफोर्स के लिए बनाए जाने वाले फ्यूचर जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट भी एक ऐसा ही प्रोजेक्ट है, जिनमें कई बार भारत को अनऑफिशियली इन्वाइट करने का प्रयास भी किया गया। पर भारत के जरूरतों को देखते हुए ब्रिटेन को अब यह भी महसूस हो चुका है कि ब्रिटेन अपने इंटरेस्ट में नहीं बल्कि भारत के इंटरेस्ट में अगर अपने इंटरेस्ट को सर्व कर पाता है तो उसे इसमें ही फायदा मिलेगा। प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के भारत दौरे के दरमियान जहां पे महत्व ट्रेड डील के ऊपर ज्यादा दिखाया जा रहा है, वहीं पे कुछ एक्सपर्टों का यह भी कहना है कि बहुत सारे और भी इनिशिएटिव के ऊपर भी खुलासा इस दौरे के दरमियान होगा। दोस्तों, ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और भारत के डीआरडीओ के बीच में सबसे पहले एक नया जनरेशन के इंजन के डेवलपमेंट को लेकर 2017 में ही बातचीत शुरू किया गया था और उसके बाद 2019 में जब एमओयू के ऊपर हस्ताक्षर हुआ तो खुलासा किया गया कि ब्रिटेन के रोल्स रॉयस के एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा नया जनरेशन के इंजन का डेवलपमेंट किया जाएगा जो इंडिया के AMCA एयरक्राफ्टों के लिए सुटेबल तो हो ही, साथ में इंडिया के वेदर कंडीशन और इंडिया के ह्यूमिडिटी और एक्सट्रीम वेदर को भी झेल पाए। इन इंजनों के पास इतना कैपेबिलिटी होना चाहिए कि ये हाई ऑल्टीट्यूड और एक्सट्रीम ठंड एरिया में भी अपने परफॉर्मेंस को कॉम्प्रोमाइज ना करे। और रोल्स रॉयस की तरफ से यह भी खुलासा किया गया है कि इन इंजनों को ई जे टू हंड्रेड मतलब यूरोफाइटर टाइफून के इंजन और एफ वन थर्टी फाइव मतलब एफ थर्टी फाइव के इंजन के तर्ज पे ही डिजाइन किया जाएगा, लेकिन इनका कैपेबिलिटी fifth generation के इंजन के तुलना में और आगे होगा। दोस्तों, ब्रिटेन और इंडिया के बीच में ये समझौते इसीलिए हुआ क्योंकि इससे पहले भारत जिन देशों के साथ बातचीत कर रहा था उनके द्वारा फुल टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेकर थोड़ा बहुत आनाकानी किया जा रहा था। जैसे कि अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा भारत को एनहेंस एफ फोर वन फोर देने का बात तो कहा गया था, साथ में टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का बात भी कहा गया था, लेकिन इनहेंस प्रायोरिटी के मामले में अमेरिका द्वारा आनाकानी किया जा रहा था। जबकि फ्रांस का जो ऑफर था उसमें M eighty eight three engine मतलब राफेल में इस्तेमाल होने वाले हाई पावर इंजन का बात कहा गया था, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और इनहेंस प्रायोरिटी भी देने का बात कहा गया था, लेकिन जो इसका कोर टेक्नोलॉजी है उसे लेके भारत के साथ काफी महंगा नेगोशिएशन किया जा रहा था। पर इसी साल फरवरी महीने में रोल्स रॉयस और डीआरडीओ के समझौते के बाद इन दोनों देशों के तरफ से भी अब प्रयास किया जा रहा है कि भारत के शर्तों को मानते हुए कैसे भारत के साथ आगे बढ़ा जा पाए। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इंडिया द्वारा अपने AMCA के लिए 110 किलो न्यूटन वाला एक आधुनिक इंजन का खोज किया जा रहा है, जबकि रोल्स रॉयस और भारत के बीच में 140 किलो न्यूटन वाले आधुनिक इंजनों को लेके काम करने का बात कहा गया तो संभावित ये इंजन AMCA मार्क टू को लेके हो सकता है। दोस्तों, अब चलिए बात करते हैं हमारे दूसरे अपडेट के ऊपर। आप सब लोगों को पता ही होगा कि इस साल भारत द्वारा कई सारे मिसाइलों का परीक्षण किया गया है और सारे के सारे मिसाइलों का परीक्षण भारत का सक्सेस रहा। हाल ही के चाइना के साथ झड़प के दरमियान ये परीक्षणों का संख्या काफी बढ़ चुका है। और दोस्तों, ये साल खत्म होने में जहाँ पे और कुछ दिन बाकी है, वहीं पे डीआरडीओ द्वारा इन्हीं कुछ दिनों के अंदर अपने नाम में और कई सारे परीक्षणों को जोड़ने का तैयारी कर लिया गया है। मतलब इस साल के अंत से पहले ही डीआरडीओ द्वारा कुछ और मिसाइलों का परीक्षण करने का तैयारी किया जा रहा है, जिनमें indigenous build intermediate range Agni four missile, short range ballistic missile Prithvi two और medium range surface to air missile का परीक्षण भी शामिल है। और दोस्तों, ये सभी मिसाइलों का परीक्षण इसी हफ्ते ही होना है। संभावित आज short range ballistic missile Prithvi two का परीक्षण हो सकता है, जबकि स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड द्वारा 18 दिसंबर मतलब शुक्रवार के दिन intermediate range ballistic missile Agni four का परीक्षण किया जाएगा। जबकि इन दोनों परीक्षण से भी महत्वपूर्ण परीक्षण है medium range surface to air missile मतलब एम आर सैम का, जिसका डेवलपमेंट ट्रायल होगा। दोस्तों, पृथ्वी टू मिसाइलों को लेकर कहा जा रहा है कि इन मिसाइलों का जो परीक्षण होगा ये नाइट ट्रायल है और वेदर कंडीशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आज रात ये परीक्षण होगा कि नहीं, जबकि कल के रात को भी रिजर्व में रखा गया है ताकि आज अगर ये परीक्षण नहीं होता है तो कल इसका परीक्षण किया जा पाए। वहीं पे दूसरे तरफ medium range surface to air missile मतलब एम आर का परीक्षण मंगलवार मतलब 22 तारीख के दिन शेड्यूल्ड किया गया है, लेकिन यह भी डिपेंड करता है कि वेदर कंडीशन उस दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, पृथ्वी टू और अग्नि मिसाइल जहां पे एक प्रूवन मिसाइल है और इसे कई बार परीक्षण किया जा चुका है और इंडियन आर्मी में इसे ऑपरेशनली इस्तेमाल भी किया जा रहा है, तो वहीं पे एम आर सैम को डेवलपमेंट के फेज के दरमियान ही परीक्षण किया जा रहा है। एम आर सैम इंडिया और इसराइल द्वारा ज्वाइंटली बनाए जाने वाले एक सरफेस टू एयर मिसाइल है जो दुश्मन के aircraft, unmanned aerial vehicle, helicopter, missile और रॉकेटों को मार गिरा सकेगा। इन मिसाइलों में एक advance rotating phase array radar और active radar radio frequency seeker का इस्तेमाल किया गया है जो मूविंग टारगेट को हर एक वेदर कंडीशन में डिटेक्ट और ट्रैक कर सकता है। और दोस्तों, इन तीनों मिसाइलों के परीक्षण के साथ साथ 2020 में भारत के नाम कई सारे मिसाइलों के परीक्षण का एक रिकॉर्ड भी बन सकेगा। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इस साल भारत द्वारा कई सारे मिसाइलों का परीक्षण किया गया है, जिनमें कुछ मिसाइल तो ऐसे भी है जिन्हें पहले कभी भी दुनिया के सामने नहीं लाया गया। एग्जाम्पल के रूप में इंडिया का स्मार्ट मिसाइल जो टॉर्पेडो को सुपरसोनिक रफ्तार से लॉन्च करा सकता है और दूसरी तरफ निर्भय मिसाइलों का डिप्लॉयमेंट। इवन ये एम आर सैम के डेवलपमेंट ट्रायल भी एक खास बात है, क्योंकि इससे आने वाले समय में इंडिया के सरफेस टू एयर कैपेबिलिटी बढ़ेगा, जो दुश्मन को इंडियन एयर स्पेस में घुसने से खाली रोकेगा नहीं बल्कि दुश्मन के ऐसे हरकतों को तबाह भी कर पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।